उत्तराखंड में सरकार कोई काम करे उसमें गड़बड़ झाला ना हो, ये मुमकिन ही नहीं है। सरकार ने इस बार भी एक योजना बनाई। जाहिर सी बात है, योजना का मकसद आम आदमी को फायदा देना था। इस बार बारी थी छात्र छात्राओं की, जिन्हें सरकार आधुनिक शिक्षा मुहैया कराना चाहती थी। राज्य के सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे 10वीं और 12वीं के बच्चों को टैबलेट बांटे जाने थे। टैबलेट एक ऐसा सिस्टम होता है, मोबाइल फोन और लैपटॉप के बीच का जो वर्जन होता है, जिसमें छात्र छात्राएं पढ़ाई कर सकें। लेकिन यह योजना अपना काम करती उससे पहले ही इसमें गड़बड़ झाले की आशंका दिखने लगी है। पूरा मामला क्या है मैं आपको बताऊंगा, लेकिन आपसे आग्रह, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिए। नमस्कार, मैं हूं Manmohan Bhatt. शिक्षा के नाम पर कई तरीके की योजनाएं राज्य और केंद्र सरकार मिलकर चलाती हैं। कई योजनाएं ऐसी होती हैं जिसका सीधा फायदा छात्र छात्राओं को हो सकता है, लेकिन सरकारी सिस्टम में छात्र छात्राओं को फायदा दिलाने से ज्यादा अपने हितों की रक्षा करना शायद सरकार के लिए ज्यादा महत्वपूर्ण था। 5 साल से सरकार सोई रही और आखिर में सरकार ने टैबलेट बांटने के काम को अंजाम दिया। पहला सवाल पूछा जाना चाहिए बीजेपी सरकार से, जिसने 3 मुख्यमंत्री बदले। ये योजना किस मुख्यमंत्री के समय में शुरू हुई थी, किस मुख्यमंत्री ने इस योजना के शुरू होने में देरी की थी और आखिर जब ये योजना शुरू हुई तो फिर ये योजना अपना मूर्त रूप क्यों नहीं ले पाई। हकीकत क्या है मैं आपको बताता हूं। सरकार ने वायदा किया था कि 10वीं और 12वीं में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं को वो टैबलेट बांटेगी। टैबलेट बांटने का काम 5 साल तक नहीं हो पाया। किसी ना किसी कारणवश ये योजना अधर में लटकी रही। इस योजना के अमल में लाने को लेकर कई अधिकारियों को ट्रांसफर सरकार करती रही, लेकिन अपने मंसूबों को आगे बढ़ाने के लिए धामी सरकार दृढ़ निश्चय किए हुए थी। इसलिए साल खत्म होते होते और 2022 आते आते टैबलेट बांटने के काम को अंजाम दिया गया। नया वर्ष चुनावी वर्ष था। आचार संहिता लगने से पहले सरकार की कोशिश थी कि वो टैबलेट बांटकर एक मुहूर्त कर ले और छात्र छात्राओं को अपने पक्ष में करने की वो कोशिश करे। टैबलेट बांटे भी गए। देहरादून से लेकर पूरे प्रदेश भर के कई स्थानों पर यह कार्यक्रम संपन्न हुआ।
लेकिन सभी छात्र छात्राओं तक टैबलेट पहुंचाने में सरकार नाकाम रही। इसलिए सरकार ने एक योजना बनाई कि सभी छात्र छात्राओं के खातों में बारह हजार रुपए की राशि ट्रांसफर की जाएगी। छात्र छात्राएं इस राशि का उपयोग सिर्फ टैबलेट खरीदने में ही कर सकेंगे। सबको यह बात बहुत पसंद आई कि छात्र छात्राएं इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के जरिए पढ़ाई कर सकेंगे। एक बात और बताऊं कि यह योजना सिर्फ सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे छात्र छात्राओं के लिए ही थी। छात्र छात्राओं तक यह पैसा पहुंचना शुरू होना था, लेकिन यह योजना पूरी तरीके से अमल होती, अमल में लाई जाती, उससे पहले ही इसमें गड़बड़ झाला दिखाई देने लगा। अब उत्तराखंड के अलग-अलग हिस्सों से खबर आनी शुरू हो गई कि पैसे छात्र छात्राओं के खातों में तो नहीं पहुंचे, बल्कि कई जगह जिलों के अधिकारियों के खातों में यह पैसा पहुंचना शुरू हो चुका है। खंड शिक्षा अधिकारी जो होता है, कई जगह उसके खातों में पैसा पहुंच रहा है, कई जगह स्कूलों के जो प्रिंसिपल्स हैं उनके खातों में यह पैसा पहुंचना शुरू हो रहा है। वैसे समस्या यह है नहीं कि किस अधिकारी या किस प्रिंसिपल के खाते में पैसा पहुंच रहा है। समस्या की जो जड़ है वो ये है कि इसमें कुछ गड़बड़ झाला हो सकता है, ये आशंका बनी हुई है। और इसका सबसे बड़ा उदाहरण उत्तराखंड में छात्रवृत्ति घोटाला है। करीबन 500-600 करोड़ रुपए का छात्रवृत्ति घोटाला हुआ था। इसमें जो पैसा छात्र छात्राओं को दिया जाना था वो पैसा भी वास्तव में अधिकारियों के खातों में ट्रांसफर हुआ था। कई जगह पैसा इंस्टीट्यूशंस के जो सोसाइटी के जो चेयरमैन होते थे या सेक्रेटरीज होते थे या दूसरे पदाधिकारी होते थे, उनके खातों में पैसा ट्रांसफर हुआ है। इसी बात को आधार बनाकर यह आशंका जताई जा रही है कि जो इस बार पैसे ट्रांसफर होने का खेल शुरू हुआ है, कहीं इसमें भी छात्रवृत्ति घोटाले जैसी कोई गड़बड़ी तो नहीं है, क्योंकि उत्तराखंड में एक बड़ा घोटाला हुआ है जो नैनीताल हाई कोर्ट की निगरानी में जिस घोटाले की जांच हो रही है। एक एसआईटी पूरे मामले को देखने के लिए, इन्वेस्टिगेट करने के लिए बनाई गई थी और पता चला था कि उत्तराखंड से लेकर हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश के कई जगह कई अधिकारियों और कई इंस्टीट्यूशन की मिलीभगत थी और कई लोग इसके लपेटे में आए थे। समाज कल्याण विभाग का यह बड़ा घोटाला था। तो आशंका इस बात की जताई जा रही है कि इस बार शिक्षा के जरिए इस तरीके के घोटाले को अंजाम दिया गया है। अब जब यह पैसा ट्रांसफर होकर अधिकारियों के खातों में पहुंचना शुरू हुआ तो मामले की पड़ताल शुरू हुई। शिक्षा सचिव मीनाक्षी सुंदरम साहब ने इस पूरे प्रकरण की जांच किए जाने की बात कही है, लेकिन जांच करने से पहले एक सवाल तो बनता है कि किसके आदेश पर प्रधानाचार्यों और खंड शिक्षा अधिकारियों के खातों में पैसा ट्रांसफर हुआ है। क्या बच्चों ने टैबलेट खरीद लिए हैं? ये बात पता करनी भी बेहद जरूरी है, क्योंकि जिनके फायदे के लिए ये स्कीम लॉन्च की गई थी, अगर उनको फायदा नहीं मिल रहा है तो आखिर इसकी जिम्मेदारी किसकी है? उत्तराखंड में तीन मुख्यमंत्री पांच साल में बदले हैं। इन तीन मुख्यमंत्रियों में से किसी की तो जिम्मेदारी होगी जिसकी जिम्मेदारी तय की जाए कि अगर छात्रों तक ये पैसा नहीं पहुंचा है, ये टैबलेट नहीं पहुंचे हैं, तो कौन जिम्मेदार है। एक और बात, अगर आप कैलकुलेट कीजिए, दो लाख पैंसठ हजार छात्र छात्राओं तक ये टैबलेट पहुंचना था और बारह हजार एक टैबलेट की कीमत थी, तो कितनी रकम ट्रांसफर की जानी है, कितनी रकम ट्रांसफर हो चुकी है और कितनी रकम का गड़बड़ झाला अब तक हो चुका है। पूरा प्रकरण धीरे-धीरे विवादों में आता जाएगा जैसे-जैसे लोगों के खातों में पैसा पहुंचेगा या नहीं पहुंचेगा। जाहिर सी बात है, जब मार्च का महीना खत्म हो रहा होगा तब वित्तीय वर्ष के हिसाब से यह कैलकुलेट होना बहुत आसान हो जाएगा कि पैसा कहां तक पहुंच गया है और कहां तक नहीं पहुंचा है। साथियों, क्या ये गड़बड़ घोटाला है और क्या निष्पक्ष तरीके से सरकार ने इस स्कीम को पूरे प्रदेश भर में लागू किया है? ये मेरा सवाल है। अगर आप लोग अपने कोई सुझाव, अपनी टिप्पणी इस रिपोर्ट पर देना चाहते हैं तो आप टिप्पणी कीजिए। साथ-साथ अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और अगर ये रिपोर्ट आपको पसंद आ रही है तो इसे लाइक कीजिए, इसे शेयर कर अपने मित्रों तक भी पहुंचाइए। अगली रिपोर्ट में आपसे मैं एक बार फिर मुलाकात करूंगा। तब तक के लिए नमस्कार।